Free Cam से एक वेबसाइट मिलती है free screen recording dot com ये खुल गई जी। मैंने आपको ये भी चैट से दे दी है, आप इसको मेरे साथ साथ भी कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं होगी। आप इस पे जाते हो तो ये ऐसा ऐसा पेज खुलता है जो आप अभी देख रहे हैं। This is free cam, this is called free cam. This is without what you call it, this is a without video thing. Audio आता है, वीडियो नहीं आता है। तो ये वो चीज़ है जो आप देख रहे हो, free tool for creating screen cast. Screen cast कह लो या रिकॉर्डिंग कह लो उसको। मैं यहाँ पे अपनी ईमेल डालूंगा, उस ईमेल को डालने से मेरे पास इसके अकाउंट बनने के लिए डाउनलोड करने का एक लिंक हो जाएगा। आप इसको इंस्टॉल कर लेते हो। मैं आपको इसका वर्क दिखा दूं, आप समझ गए हैं कहाँ से लेना है। देखिए डाउनलोड का बटन है, ये ईमेल आईडी डालो, डाउनलोड शुरू हो जाएगा। आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। ये Free Cam नाम से चीज है, लेकिन ये मिलेगी कहाँ आपको? फ्री Screen Recording पे। Free screen recording dot com नाम की वेबसाइट है। एक चीज का हमेशा ध्यान रखिए, कुछ सॉफ्टवेयर उनके मालिक वेबसाइट्स की जगह, आ, कुछ सॉफ्टवेयर्स उनके ओनर वेबसाइट्स की जगह दूसरी वेबसाइट्स भी दे देती हैं, वहां से ना लिया करें, जो उसका ओनर है वहीं से डाउनलोड करें। जैसे Free Cam इन्हीं का है तो मैं इन्हीं से डाउनलोड कर रहा हूँ, कोई सी नेट डाउनलोड या कोई और टॉरेंट वॉरेंट से ना करें, यहीं से करें। तो ये आप करते हो डाउनलोड। अब इसके बाद में आप इसको खोलते हो। ये मैं अपने टास्क बार में ये एक छोटा सा है Free Cam एट नाम से है, ये मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। ये मेरा Free Cam है। ये इंस्टॉल करने के बाद में आपके सिस्टम पे आ जाएगा। मैंने इसको टास्क बार में पिन किया हुआ है सो that कि मैं इसको सही से यूज कर सकूं। तो अब ये Free Cam ओपन हो रहा है जी, आप इसका यूज भी देखेंगे। ये Free Cam ओपन हो गया, ये लैपटॉप के लिए है। सो मैं न्यू रिकॉर्डिंग पे क्लिक करता हूँ। इसमें कैमरा नहीं, अब ये देखो एक ये ये डॉटेड लाइन का बॉक्स बन गया। इस डॉटेड लाइन के बॉक्स को मैं ऊपर से नीचे क्रॉप करता हूँ कि जी मुझे तो इतना ही चाहिए, इतनी सी चीज चाहिए। और ये कहाँ काम आएगी, लो मैं आपको बताता हूँ। ये लो, ये प्रेजेंटेशन है और ये रिकॉर्ड करते हैं हम। आपको वैसा नहीं करना जैसा मैंने किया था पावर पॉइंट में, आपको अलग से करना है। ये पूरा अपनी स्लाइड पे सेट करता हूँ मैं इसको। ये मैं स्लाइड पे ले आया। अब आप कहोगे जी शो नहीं किया आपने, शो हमें क्या करना है, हम अपना रिकॉर्ड करते हैं। ये स्लाइड है, इतना ही साइज होता है स्लाइड का। अब मैं स्क्रॉल करता रहूं, देखो मेरी इसी बॉक्स में आनी है स्लाइड। ये लीजिए, ये देखो मैं कहीं पे भी करता हूँ, ये इतनी ही स्क्रीन रिकॉर्ड होगी जितना बॉक्स है। अगर आपको ऑडियो रिकॉर्ड नहीं करना है तो, तो इस माइक को बंद कर देंगे। वैसे तो ऑडियो रिकॉर्ड करना ही है, ये ऑडियो रिकॉर्ड कर लिया आपने यहाँ से। मैं चाहें तो अब इसका रिकॉर्डिंग शुरू करूं। इतना समझ गए हैं? Free Cam इंस्टॉल किया, सिलेक्ट करने के बाद में रिकॉर्डिंग का बटन दबाते हैं। लीजिए पहली स्लाइड पे आ जाते हैं जी हम लोग, पहली स्लाइड पे पहुंचे। ये फर्स्ट स्लाइड है और ये रिकॉर्डिंग का बटन। थ्री टू वन।
Enabling teachers to make them classroom smart. You should be able to make an impact. जब आप क्लासरूम में होते हो तो आप केवल मात्र एक राजा नहीं हैं, आप उसके सेनापति भी हैं। तो the presentation that I'm going to share with you relates to my experiments, relates to my own learning, and मैं ये माउस स्क्रॉल करूंगा साइड में और ये आगे जाता जाएगा। देखो ये एनोटेशन इन पावर पॉइंट, ध्यान रखिएगा what to do and what not to do. तो ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मैं अक्सर टीचर्स के साथ शेयर करता हूँ। तो मैं आपको भी कहना चाहूँगा कि आप टीचर्स होने के साथ साथ लर्नर्स भी हैं और ईजी रहिए, बिल्कुल ईजी कीजिए। हम इसको यूज़ कर रहे थे, मैं यहाँ से इसको पॉज कर रहा हूँ जी। अब मुझे लग रहा है रिकॉर्ड हो गया है, मैं इसको डन कर देता हूँ। दो तरीके होते हैं, या तो डन पे क्लिक करो या एस्केप का बटन दबा दो आपके कीबोर्ड से। मैंने एस्केप का बटन दबा दिया, ये देखिए ये इसका प्रीव्यू क्रिएट कर रहा है मेरे लिए। तो ये लीजिए, इसको प्ले करते हैं जी। Enabling teachers to make them classroom smart. You should be able to make an impact. जब आप क्लासरूम में होते हो तो आप केवल मात्र एक राजा नहीं हैं, आप उसके सेनापति भी हैं। तो रोका, आगे बढ़ाइए, ये वो रिकॉर्ड हो गया। देखिए सारा करता हूँ मैं, सेव एज वीडियो कर देता हूँ जी। अब वीडियो सेव होगा, अभी तक तो Free Cam ने अपने पास रखा था। This is free cam test vid for D I E T, ये मैंने सेव कर लिया और ये डब्ल्यू एम वी में सेव होता है, प्लीज ध्यान रखिए डब्ल्यू एम वी में सेव होता है। यूट्यूब के लिए डब्ल्यू एम वी हो, एम पी फोर हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो आराम से अपलोड हो जाएगा। सेव एज वीडियो, और मान लीजिए मैं इसको ऐसे सेव करता हूँ और ये सेव होना, एक्सपोर्ट करना, ये वर्ड ध्यान रखना, जब भी हम किसी सॉफ्टवेयर के थ्रू वीडियो ऑडियो एडिटिंग करते हैं तो वो उसको एक्सपोर्ट करके उस टारगेट फॉर्मेट में डाल देता है जो यूज करने के लिए है। अब इसने क्या किया, रिकॉर्ड किया, रिकॉर्ड करने के बाद आपने एस्केप दबाया, स्टॉप दबाया, तो ये screen आई जो अभी आपको दिख रही है। इस screen पे आपको सेव एज वीडियो करना। अब आपको लगा कि नहीं, ये जो ना लास्ट में ना मैं खांसी कर दी थी मुझे, या मैं इसलिए रुका कि एकदम से बच्चा आ गया, तो आप यहाँ एडिट के बटन पे जाओ जी। जैसे ही आप एडिट के बटन पे जाते हो तो ये खुलता है जो आप अभी देख रहे हो।